Hello everyone, welcome to GK cafe. देखिए, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एमटीएस का जो एग्जामिनेशन हुआ था अभी एसएससी ने जो कंडक्ट कराया है आपका, और अभी इसका रिजल्ट अभी आया नहीं है टीयर वन का, ठीक है, उसके फुल प्रोसेस के बारे में डिस्कस करेंगे। कई लोग बोल रहे हैं कि हमें कितना टाइम तक हमें ज्वाइनिंग मिल जाएगी, उसके बारे में पूरा डिटेल में आपको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। रिजल्ट से लेके जो आपका फाइनल ज्वाइनिंग का टाइम पीरियड कितना लगता है SSC MTS में, लास्ट दो तीन जो वैकेंसीज आई है उसी के हिसाब से मैं आपको समझाऊंगा। और इस बार भी शायद वैसे ही रहेगा प्रोसेस, ज़्यादा ना तो डिले होगा ना ज़्यादा तेज़ होगा जितना मुझे लगता है। हाँ, थोड़ा फास्ट होने के चांसेस है, बट मुझे कम कंफर्मेशन लगती है कि डिले होगा, ठीक है, मतलब धीमे काम होने के कम चांसेस है। तो इसी पे डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात समझ लेते हैं। मैंने आपको पहले बोला है कि आंसर की बहुत जल्दी रिलीज़ कर देता है एसएससी का, ये अच्छा पैटर्न रहता है कि 10 से 12 दिन के अंदर ये अपनी आंसर की को रिलीज़ कर देते हैं, जो इस बार भी हुआ है। लास्ट ईयर की कंपैरिजन अगर हम बात करें तो लास्ट ईयर अगर बात करें तो 15 दिन में आ गई थी, इस बार थोड़ा जल्दी इन्होंने कर दिया था, 10 से 12 दिन में आंसर की रिलीज़ करी। सेकंड, देखिए, मैंने आपको अभी वीडियो के थ्रू बताया था कि इसके अगर हम लास्ट ईयर की कंपैरिजन करें वैकेंसीज का, उस समय रिजल्ट इन्होंने आंसर की के दो महीने के बाद रिलीज़ किया था, ठीक है। सी बी टी वन का बात कर रहा हूँ मैं, जो इनका मेन होता है, टीयर वन का एग्जामिनेशन होता है उसी के हिसाब से, क्योंकि आपकी फाइनल मेरिट इसी के हिसाब से लगती है, ठीक है। तो इसके आंसर की के रिलीज़ होने के दो महीने बाद आपका रिजल्ट आता है सी बी टी वन, जिसको कहते हैं tier one S S C M T S में। बट देखिए, अगर थोड़ा बहुत चेंजेस भी होंगे इस बार, मुझे नहीं लगता दो महीने लगेंगे, मेरे को लगता है एक से डेढ़ महीने के अंदर ईजिली आ जाएगा टीयर वन का रिजल्ट जो S S C M T S का है, जो आपका क्वालिफाई बता देंगे कि आपके कितने मार्क्स बनते हैं। फिर उसके बाद टीयर टू होगा, राइट, ये होता है आपका टीयर टू। इसके बाद जो प्रोसीजर होता है सेकंड, और इसमें सबसे बड़ी बात क्या ये है आपका क्वालिफाइंग, इसके बारे में आपको बता देता हूँ। क्वालिफाई करना पड़ता है, नॉर्मली सभी बच्चे इसको क्वालिफाई कर लेते हैं। और देखिए, ये लास्ट ईयर के हिसाब से हम बात करें तो इसमें काफ़ी टाइम लग गया था उस समय। हम टीयर वन का, टीयर टू तो आपका देखिए रिजल्ट होने के बाद तुरंत ये एग्जाम आपका कंडक्ट करा लेते हैं। जैसे लास्ट ईयर की बात करें, जैसे रिजल्ट आया था उस समय जो आपका टीयर वन का, उसके तुरंत ही उसी महीने में अगर हम बात करें तो उन्होंने टीयर टू का पेपर अटैम्प्ट करवा लिया था बच्चों से, ठीक है, बच्चों ने अटैम्प्ट कर लिया था टीयर टू। बट रिजल्ट में इन्होंने बहुत डिले करा था SSC MTS की लास्ट वैकेंसीज के अकॉर्डिंग मैं आपको समझा रहा हूँ। लगभग इन्होंने एक साल ले लिया था इसका रिजल्ट निकालने के लिए टीयर टू के लिए, क्योंकि इसमें ये दिखाते हैं कि क्वालिफाई कितने, और जो ये बहुत ही लंबा प्रोसेस था, और इसके लिए आप सभी जानते होंगे बहुत से लोगों ने आ, कई उसके लिए ऑब्जेक्शन रेज भी करे थे। बट इस बार मुझे नहीं लगता इतना टाइम लगेगा। तो आप ये समझ लीजिए, उस समय मैं बोल रहा था आपको कि एक साल ले लिया था इन्होंने उस समय, ठीक है। तो मेन कंसर्न क्या है इसमें, ये प्रॉब्लम नहीं है, एक साल लग गया। इस बार मुझे लगता है कि ये जल्दी से जल्दी प्रोवाइड कराने की कोशिश करेंगे। टीयर टू जैसे ही आता है तो आपका क्वालिफाई होने के बाद इसका रिजल्ट आने में थोड़ा टाइम लेता है S S C M T S, but इस बार मुझे लगता है जैसे प्रोसेस तेज़ चल रहा है तो इस बार हो सकता है कि तीन चार महीने के अंदर ये ईजिली निकाल देंगे। ये क्वालिफाई वाला होता है कि किन बच्चों ने इस बार इसको क्वालिफाई कर लिया है। बट मेन जो फाइनल मेरिट लगती है वो देखिए उसकी लगती है, लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग बताऊँ, जैसे इनकी फाइनल मेरिट लगी थी कि मतलब जिन बच्चों को इन्होंने जॉब देनी है, जितनी वैकेंसीज आई है उसके हिसाब से, तो इस टीयर टू के रिजल्ट निकलने के तीन से चार महीने बाद इसमें लग गया था, ठीक है, आपके फाइनल मेरिट में, मतलब इन बच्चों को जॉब मिल गई है। और मेन तो प्रोसेस यही होता है, अगर आपको जॉब पता चल गई कि मिल गई है तो आप इजीली फिर हैंडल कर लेते सिचुएशन, फिर तो आप कैसे भी आगे बढ़ सकते हैं कि आपको क्लियर हो जाता है मेरी जॉब पक्की हो गई है, राइट। तो इसलिए इसके बीच में तीन से चार महीने का तो प्रोसेस आप समझ लीजिए कितना टाइम पीरियड लगा इसमें। ये लास्ट ईयर की जो वैकेंसीज रही है उसके हिसाब से बता रहा हूँ, बट इस बार मुझे नहीं लगता लगता है कि जल्दी से जल्दी प्रोसेस को कर लेंगे SSC MTS का, क्योंकि बहुत से प्रेशर रहे और बहुत सी वैकेंसीज आई है, उस हिसाब से इन्होंने रिजल्ट भी सही टाइम से दिए हैं। वो अलग बात है कि सी जी एल दो हज़ार अठारह में इन्होंने बहुत ज़्यादा टाइम लगा दिया था। तो ये तीन से चार महीने का प्रोसेस लगता है फाइनल मेरिट में। फिर इसके बाद जो आपका ज्वाइनिंग का होता है प्रिपरेशन, तो ज्वाइनिंग आप इसमें और ऐड कर लीजिए, लगभग चार से पाँच महीने बोल सकते हैं। देखिए कई जगह मैं आपको बताऊँ तो SSC MTS वालों को जो जोन का डिफरेंट पड़ता है कि डिफरेंट डिफरेंट जोन में अलग अलग ज्वाइनिंग होती है। कई बच्चों के जिनको मैं जानता हूँ दो मंथ के अंदर उनके फाइनल मेरिट के बाद उनकी जॉब मिल गई थी, ठीक है। और कई जगह ऐसा लग गया था कि पाँच महीने लग गए थे। तो ये जोन का हिसाब होता है कि आप किस जोन में आपने अप्लाई करा है, इसके हिसाब से वैकेंसीज के हिसाब से आपको जॉब अलॉट की जाती है, ठीक है। तो ओवरऑल आपको समझ में आ गया होगा कि आपका मेन रीज़न क्या है कि एक से डेढ़ साल आपको इस जॉब में ज्वाइनिंग प्राप्त करने में टाइम लग जाएगा, रिजल्ट होने के बाद जो आपकी रिजल्ट आएंगे, ठीक है। तो ये एक साल का पीरियड है, एक डेढ़ साल का, कि आपकी ज्वाइनिंग अब अब से डेढ़ साल आपको लग सकता है। ये होता है, ये लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग समझा रहा हूँ। वैसे मेरे को लगता है इस बार बहुत ईजिली ये जल्दी जल्दी कर देंगे, क्योंकि इतना बड़ा टास्क नहीं होता SSC MTS में। आपको बस टीयर टू क्वालिफाई करवाना है, फिर उसके बाद फाइनल मेरिट लगानी है। ये तो बस ढपोसला होता है कि दिखाने के लिए कि टीयर टू कितने बच्चों ने क्वालिफाई किया है या नहीं करा। तो फुल प्रोसेस समझ गए होंगे। लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग बहुत जल्दी हो जाएगा जितना मुझे लगता है इस बार एमटीएस में इतना टाइम नहीं लगेगा जितना पिछली बार लगा था। बहुत सी अड़चनें आई थी, मैंने आपको बताया सीजीएल दो हज़ार अठारह में भी ऐसे हुआ था। तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए, मेरा यही उम्मीद करता हूँ। बाकी देखिए मेन जो आपको रीज़न मेरा समझाने का था, देखिए अब आपने सी बी टी वन दिया है जिसको टीयर वन कहा जाता है, तो इसके हिसाब से आपकी फाइनल मेरिट लगेगी। अगर आपका एग्जाम अच्छा गया है, गुड है या बैड है, तो आपका कोई इसमें रिलेशन नहीं होना चाहिए, तुरंत अपनी अलग प्रिपरेशन में लग जाना चाहिए। क्योंकि अब देखिए टीयर टू तो नॉर्मली सभी बच्चे क्वालिफाई कर लेते हैं, फाइनल मेरिट में यही लगेगा जिन बच्चों ने टीयर वन में सबसे अच्छे से अच्छे मार्क्स लिए। मान के चलिए दस हज़ार वैकेंसीज है, राइट, दस हज़ार वैकेंसीज में जिन बच्चों ने दस हज़ार बच्चों ने अच्छा परफॉर्म किया है अपनी कैटेगरी के हिसाब से, उनको ही जॉब अलॉट की जाएगी। तो आपको उतनी फालतू चीज़ों में नहीं बैठना कि आप पूरे लगभग वेट कर रहे हैं कि हम इतने सेफ स्कोर हैं, हम क्वालिफाई होंगे कि नहीं होंगे। बस आपने टीयर टू अच्छे से दिया है, टीयर वन अच्छे से दिया तो आपके मार्क्स अच्छे बन रहे हैं तो आपको ज्वाइनिंग मिलेगी, और इस मेरिट में आ रहे हैं तो नहीं हो रहे तो आपको अलग हो जाना चाहिए। तो कहने का मतलब ये है, अगर जिसका पेपर अच्छा गया है, अच्छा पेपर गया है तो वो भी प्रिपरेशन में आगे बढ़ जाए। C H S L two thousand twenty one आ रहा है, उसकी स्ट्रैटेजी मैंने प्रोवाइड कराई दी, आप देख लीजिएगा। ये आपका अगर पेपर अच्छा नहीं गया, बैड है पेपर आपका, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, फिर भी आपकी यही सिचुएशन है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन की प्रिपरेशन में लग जाए, क्योंकि अभी एम टी एस की वैकेंसीज का कोई क्लियर नहीं है कब आएगी कब नहीं, और क्योंकि वैसे भी आप जानते होंगे ट्वेंटी फाइव इसकी लास्ट ईयर एज होती है मैक्सिमम एज के बाद बात करें, कुछ पोस्टों में होता है सत्ताईस साल, बट मैक्सिमम हम बात करें तो पच्चीस साल होती है, तो कई बच्चे इसी एज को ओवर कर जाते हैं। तो इसलिए आने वाली वैकेंसीज उन पर वर्क करें, जैसे सी पी ओ भी आएगी, सी जी एल भी आएगी, या रेलवेज़ की बहुत वैकेंसीज आती है, तो इन पर ज़्यादा कंसर्न करने की ज़रूरत है, ना कि इन पर। जो आपका टीयर वन में जितने मार्क्स बने वो वेल एंड गुड है, अगर अच्छे हैं तो ठीक है, नहीं है तो वो भी अलग बात है, क्योंकि प्रिपरेशन में थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिलेगा कि मुझे अपनी तैयारी में क्या बदलाव करने की ज़रूरत है। तो ओवरऑल क्लियर समझ में आ गया होगा। ये फुल प्रोसेस था जो मैंने बताया, लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग इतना टाइम लग गया था। फिर मैं आपको एक जल्दी क्विकली बता दूँ, एमटीएस की 10 से 12 दिन में ये आंसर की रिलीज़ हो जाती है, उस समय 15 दिन लग गए थे लगभग, इस बार जल्दी इन्होंने दे दिए। फिर उसके बाद इन्होंने अलग टाइम लिया इसमें, आ, इसके 2 महीने बाद इन्होंने रिजल्ट दिखाया था टीयर 1 का। फिर उसके बाद इन्होंने जो भी आपका आया, फिर टीयर 1 के बाद इन्होंने टीयर 2 का क्वालिफाई कराया। इतना टाइम लगा है जो आपको यहाँ पे मैंने मेंशन कर रखा है। बट यहाँ मेन कंडीशन इन्होंने क्या कर दी थी, टीयर 2 के रिजल्ट में इन्होंने बहुत टाइम लगा दिया था, लगभग 1 साल, और ये बहुत ही बहुत लंबा प्रोसेस खींच दिया था इन्होंने, इतनी ज़रूरत थी नहीं। अगर ओवरऑल देखा जाए तो पेपर आराम से जब भी शुरू हुआ है और लास्ट में इनको वैकेंसीज देने में, भरने में, मेरे को लगता है कि आराम से 4-5 महीने में आराम से ज्वाइनिंग भी दे सकते हैं, इतनी तेज़ी से हो सके काम। बट गवर्नमेंट काम है तो उसमें टाइम लगता है। तो यही था, कई लोगों ने मुझसे डिमांड करी थी इसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए। फिर भी कोई डाउट है तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की वीडियो के लिए इतना, थैंक यू.